हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। और जैसा कि आपको पता चल रहा है कि पार्ट पाँच हम लोग कर रहे हैं और इसमें हम देख रहे हैं यूक्लिड की ज्यामिति का परिचय। पिछली क्लास में मैंने पाठ परिचय कराया था और कुछ यूक्लिड की दी हुई परिभाषाएं कराया था, जिसमें हमने देखा था बिंदु क्या होता है, रेखा क्या होती हैं, पृष्ठ क्या होते हैं और ठोस क्या होते हैं। मतलब वन डी, ज़ीरो डी से लेके, ज़ीरो डी का मतलब क्या होता है? ज़ीरो डी मतलब एक बिंदु, बिंदु के पास कोई भी डायमेंशन नहीं होता है। मतलब एक जो बिंदु होती है ना तो लंबाई है, ना तो चौड़ाई है, ना तो ऊंचाई है, उसके पास कुछ नहीं है, विमा विहीन है, है ना, डायमेंशनलेस है। इसके बाद हमने देखा था कि वन डी, वन डी में जिसके पास केवल एक ही विमा है, मतलब रेखा, है ना, बहुत सारे बिंदुओं को मिला दिया तो वन डी बन गया, मतलब कि एक ही विमा है उसके पास, केवल और केवल लंबाई। एक रेखा के पास क्या है? रेखा को मैंने कैसे परिभाषित करवाया था? चौड़ाई रहित लंबाई, मतलब कि रेखा वो होता है जिसके पास केवल और केवल लंबाई होती है, चौड़ाई नहीं होती है। इसके बाद हम टू डी पे आए थे, जब लंबाई और चौड़ाई को मिला दिया तो क्या बन गया? रेखा से क्या बन गया था? पृष्ठ बन गया था, सरफेस बन गया था। जैसा कि आपको मैंने उदाहरण भी दिया था कि अपने कॉपी का एक पेज देख लो, उसके पास लंबाई और चौड़ाई है, मतलब कि हम उसको एक पृष्ठ का नाम दे सकते हैं। और बोलते भी हैं ना हम नॉर्मली पृष्ठ संख्या इतना, पेज नंबर इतना, इंग्लिश में तो पेज नंबर बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं? पृष्ठ संख्या, मतलब वही पृष्ठ है जिसके पास केवल और केवल दो विमाएं हैं, लंबाई और चौड़ाई। आ रही बातें समझ में? और जब हमने तीन विमाएं लगा दी तो ठोस बन गया, मतलब लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। जैसे कि आपका मोबाइल फोन हो गया, उसमें थोड़ी सी ऊंचाई भी होती है ना, थोड़ा सा मोटा होता है, बिल्कुल बहुत पतला नहीं होता ना कि मतलब एकदम नेग्लिजिबल हो, पेपर की तरह पतला तो नहीं होता, थोड़ा सा मोटा तो होता है। इसके बाद हमने बात किया था कि माचिस की डिब्बी है ना, उसमें लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है, तो जिसपे तीन विमाएं होती हैं उनको ठोस का नाम दे सकते हैं। तो आज की क्लास में दोस्त हम उसी के आगे का टॉपिक करने वाले हैं, मतलब कि यूक्लिड की अभिगृहित तथा अभिधारणाएं। अभिगृहित तथा अभिधारणाएं क्या होती हैं ये देखेंगे, इनका यूज, मतलब ये जरूरत क्यों पड़ी हमें कि अभिगृहित और अभिधारणाएं चलो पढ़ते हैं, ऐसा क्यों जरूरत हुआ मैथ में इनको पढ़ने का, ये सारी बातें आज की क्लास में कर रहे होंगे। साथ साथ हम सभी के सभी अभिगृहित देख रहे होंगे और यूक्लिड की सभी की सभी अभिधारणाएं भी देख रहे होंगे। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब इसके लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। ये सारी क्लासेस दोस्त यूट्यूब पर अवेलेबल हैं और बिल्कुल फ्री में आप इसको देख सकते हैं। इनसे ज़बरदस्त पढ़ाई और अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ ही बेहतरीन तैयारी करने के लिए आपके लिए डिज़ाइन किया गया है ई नोट्स और ई बुक्स, जिसको ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो देर किस बात की, आइए बात करते हैं सबसे पहले कि ये होता क्या है, अभिगृहित और अभिधारणाएं होती क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे अभिधारणा, जिसको हम इंग्लिश में पोस्टुलेट बोलते हैं।
अभिधारणा शब्द का, शब्द का उपयोग उन कल्पनाओं के लिए किया जाता है जो विशेष रूप से ज्यामिति से संबंधित होती हैं। मतलब कि अभिधारणा का उपयोग कहाँ कर रहे हैं, जो विशेष रूप से कहाँ से संबंधित हैं, ज्यामिति से, अपने ज्योमेट्री से संबंधित होती हैं। जबकि अभिगृहित में ऐसा नहीं है। अभिगृहित का उपयोग आप कहीं भी कर सकते हैं, अपने दैनिक जीवन में, पूरी maths की बुक में कहीं भी कर सकते हो अभिगृहित का उपयोग। लेकिन अभिधारणा का उपयोग हम मोस्टली कहाँ पर करते हैं दोस्त, ज्यामिति में करते हैं। ठीक है, वास्तव में अभिधारणा एक क्रिया है। यदि हम कहें कि माना कि अवधारणा है, हम क्या पढ़ रहे हैं, अभिधारणा। अगर हम किसी चीज को अवधारणा मतलब कि एजम्पशन कुछ मान लेते हैं ना, maths में हमने माना माना करते हैं ना, तो अगर हमने कोई अवधारणा मान लिया, जैसे मान लिया कि दो, ये जो प्लस दो है, ऐसा अवधारणा बना लिया आपने कि ये ऋणात्मक है, है नहीं आपको पता है, लेकिन आपने अवधारणा क्या बना लिया, मान क्या लिया कि ये ऋणात्मक है। अब उसको हम सिद्ध करेंगे कि ये ऋणात्मक है। अगर सिद्ध कर दिया कि ऋणात्मक है तब तो ये अभिधारणा बन जाएगी, लेकिन अगर आपका मानना गलत हो गया तब ये अभिधारणा नहीं होगी। कहने का मतलब क्या है दोस्त कि यदि हम कहें कि माना कि कोई चीज एक अवधारणा है, कोई चीज एक अवधारणा है, तब हम सर्वप्रथम कुछ, कुछ कथन मानते हैं जो कि ब्रह्मांड में कुछ तथ्यों पर आधारित होते हैं। उसके बाद उसकी सत्यता या वैधता की जांच करते हैं। यदि वह कथन सत्य है जो आपने माना है, अगर वो सत्य है तब वह अभिधारणा होगी, और सत्य नहीं है तब वो अभिधारणा नहीं होगी। आगे बात समझ में, कोई डाउट इसमें? ये समझ गए कि अभिधारणा क्या होती है, क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। वहीं हम अभिगृहित की बात करें, अगर ऐसे आधारभूत तथ्य जो बिना किसी प्रमाण के सत्य मान लिए जाते हैं उन्हें हम अभिगृहित या एक्सियम्स बोलते हैं। बिना किसी प्रमाण के, जैसे मैंने बोला कि आप दो दोस्त हो, ठीक है, और दोनों की जो लंबाई है बिल्कुल बराबर है। आप, आपकी लंबाई मान लो अभी कितना होगा, 140 सेंटीमीटर मान लेते हैं। आपका नाम है ए और आपके दोस्त का नाम है बी, और इसकी भी लंबाई आपके बिल्कुल हूबहू बराबर है, ठीक है। कहीं से टहलता हुआ आपका एक क्लासमेट आ जाता है जो आपके साथ पढ़ाई करता है, और उसकी लंबाई आप नापते हो। उसकी लंबाई आप किसके साथ नापते हो, ए के साथ। आपने पाया कि ए और सी की लंबाई आपस में बराबर है, है ना। आपने क्या पाया कि ए और सी दोस्त जो अभी अभी आया है उन दोनों की लंबाई आपस में बराबर है, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि बी और सी की भी लंबाई आपस में बराबर होगी? क्यों? क्योंकि ये दोनों तो पहले से ही आपस में बराबर थे। अब ए जो है सी के बराबर हो गया तो बी भी क्या हो जाएगा दोस्त, सी के बराबर हो जाएगा, है ना।
कोई डाउट इसमें? जैसे अभिगृहित का एक और उदाहरण देता हूं आपको, अभिधारणा तो अभी हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। अभिगृहित का एक उदाहरण देता हूं कि पापा ने आपको दस रुपए दिए और आपकी बहन को भी दस रुपए दिए, बिल्कुल ईमानदारी से, ना किसी को ज्यादा ना किसी को कम। आपको भी दस रुपए मिल गया, आपकी बहन को भी दस रुपए। सर दस रुपए में मजा नहीं आएगा, चलो सौ रुपए, मैथ पढ़ रहे हैं हजार मान लेते हैं, चलो आपको भी सौ रुपए दे दिया, आपकी बहन को भी सौ रुपए दे दिया पापा ने, ठीक है। और फिर मम्मी आई और मम्मी ने आपसे भी बीस रुपए मांग लिया और आपकी बहन से भी बीस रुपए मांग लिया। अब मैं आ गया वहां पे और मैं ये सब कहानी जानता हूं कि पापा ने सौ सौ रुपए दिए हैं और मम्मी बीस बीस रुपए मांग ली वापस। तो मैं आया, मैथ टीचर हूं मैं, तो मैंने बोला तुम्हारे पास जितने रुपए बचे हैं बहन के पास भी उतने रुपए ही बचे हैं, मतलब दोनों के पास अस्सी और अस्सी ही बचे हैं। तो ये क्या हो गया? अभिगृहित। मतलब किसी को अगर समान समान रुपए दिया, बराबर बराबर पैसे दे दिया और बराबर पैसे वापस कर लिया, घटा दिया बराबर चीज, तो उन दोनों के पास जो बचा हुआ है वो भी आपस में क्या होगा? बराबर होगा। तो ऐसे छोटे छोटे कथन को हम क्या बोलेंगे? अभिगृहित बोलेंगे, एक्सियम्स बोलेंगे। मतलब इनको प्रूव करने की कोई जरूरत नहीं है, सबको पता है ये, है ना, इसको मान लिया गया है। तो अभिगृहित पे हम वो सारे पॉइंट्स देखेंगे जिनको हम पहले से ही मान लिए हैं। अभिधारणा में, अभिधारणा का ये बात याद रखना कि ये कहीं ना कहीं विशेष रूप से किससे संबंधित होती है? ज्यामिति से संबंधित होती है। क्या? अभिधारणा। और वहीं अभिगृहित हम इसका यूज हर जगह पर कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी आपको डेली लाइफ एग्जाम्पल दिया, पैसे का एग्जाम्पल दिया, इसका यूज maths में भी होता है। अब ये सब हम पढ़ क्यों रहे हैं? अभिधारणा और अभिगृहित पढ़ क्यों रहे हैं? आगे आप रेखाएं और कोण पाठ पढ़ोगे, उसके बाद आप त्रिभुज पढ़ोगे, चतुर्भुज पढ़ोगे। तो जो भी अभिधारणा और अभिगृहित में हम पढ़ते हैं उनका यूज कहाँ पर होता है? त्रिभुज के चैप्टर में होता है, कुछ सिद्ध करने के लिए, है ना। प्रमेय, प्रमेय सिद्ध करना पड़ता है हमें, प्रमेय को क्या करना पड़ता है? सिद्ध करना पड़ता है। किसका उपयोग करके सिद्ध करते हैं? कहीं ना कहीं अभिधारणा और अभिगृहित का उपयोग करके ही हम क्या करते हैं? प्रमेय को सिद्ध करते हैं। तो जब इसके बारे में आप जानकारी रखोगे कि अभिधारणा क्या होती है, अभिगृहित क्या होता है, तभी तो आप वो चीजें सिद्ध कर पाएंगे। आगे बात समझ में। तो आइए बढ़ते हैं और देखते हैं अभिगृहित के बारे में। यूक्लिड की दी हुई कुछ अभिगृहित। सबसे पहली अभिगृहित क्या है? वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर हों वो एक दूसरे के बराबर होती हैं। किसको नहीं पता? सबको तो पता है, इसमें पढ़ाने वाली क्या बात है, ये तो सबको पता है। क्या बोल रहा है? वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर हों। कहने का मतलब क्या है? कौन सा अभी लंबाई वाला जो एग्जाम्पल दिया था, अभी कुछ और एग्जाम्पल दे देता हूं आपको मैं। मतलब ऐसी दो चीजें जो मान लो आ, ये यहां पर है कौन? रमेश, ठीक है, अब हम वजन की बात करेंगे। किसकी बात? वेट की बात करेंगे। और यहां पर कौन है? सुरेश और महेश, ये तीन दोस्त हैं। दोस्त बोल दूं या भाई बोल दूं? लड़के दोस्त कहाँ होते हैं, लड़के तो भाई बन जाते हैं ना। ये तीनों भाई भाई हैं, रमेश, सुरेश और महेश। क्या बोल रहा है? वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर हों, आपस में बराबर होती हैं। मैंने आपसे बोल दिया कि रमेश और सुरेश का वजन आपस में बराबर है और इन दोनों का वजन है कितना? आप नौ, नौवीं क्लास में हो तो कम से कम 40 किलो तो होना ही चाहिए ना आपका वजन, 35 से 40 किलो के होंगे आप लोग। तो रमेश और सुरेश का वजन आपस में बराबर है और रमेश और महेश का वजन देखा गया तो इन दोनों का भी वजन आपस में बराबर है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि सुरेश और महेश का भी वजन आपस में बराबर होगा? क्या इन दोनों का भी वजन आपस में बराबर होगा या नहीं होगा? जल्दी से बताएंगे सभी दोस्त, क्या इन दोनों का भी वजन आपस में बराबर होगा? बिल्कुल सर, इसमें बताने वाली क्या बात है, ये तो मतलब अगर आप जिसको maths कुछ नहीं आता, जो बेचारा पढ़ा लिखा ही नहीं है, उससे भी जाके ये बात बोलेंगे तो उसको भी ये बात पता है। मतलब ये कथन सिद्ध करने की जरूरत नहीं है, ये पहले से ही मान लिया गया है ऐसा कि ये बिल्कुल सही बात है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, ब्रह्मांड में हर जगह ये बात सही है। तो बिल्कुल इन दोनों का भी वजन आपस में 40 है, इन दोनों का भी वजन आपस में 40 है, तो इन दोनों का भी वजन आपस में कितना हो जाएगा दोस्त? 40 ही होगा। क्लियर है? कोई डाउट इसमें? तो वही बोला गया है, वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर हों, मतलब ये दोनों एक वस्तुएं हैं जो इस वाली वस्तु के दोनों में बराबर हैं। ये वस्तु भी इस वस्तु के बराबर है, ये वाली वस्तु भी इस वस्तु के बराबर है, तो ये दोनों वस्तुएं आपस में भी क्या होंगी? बराबर होंगी। यहां पर कुछ रेखा गणित का एग्जाम्पल है, उसको भी देखते हैं हम साथ में। यहां पे दिया है कि दो रेखा खंड हैं ए बी और सी डी आपस में बराबर हैं। चलो मैं बना के दिखा देता हूं, ए बी और सी डी। ये एक रेखाखंड ए बी हो गया, एक रेखाखंड दोस्त कितना हो गया? सी डी हो गया। ये दोनों रेखाखंड आपस में क्या है? बिल्कुल बराबर हैं। और सी डी जो है वो ई एफ के बराबर है। ये दोनों आपस में बराबर हैं, ये दोनों आपस में बराबर हैं। और सी डी किसके बराबर है? ई एफ के। सी डी जो है वो ई एफ के बराबर है। सी डी जो है दोस्त वो ई एफ के बराबर है, मतलब ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो बोल रहा है कि ए बी भी ई एफ के बराबर होगा, बोल रहा है कि ये वाला जो है वो इस वाले के बराबर होगा, मतलब ये दोनों आपस में बराबर है। मान लो पांच सेंटीमीटर पांच सेंटीमीटर, फिर दिया है कि ये दोनों भी आपस में बराबर हैं, पाँच सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर, तो आपको दिख रहा है कि ये इसके भी बराबर होगा। इसका यूज खूब करते हैं हम maths में, कब? जब कोई चीज हम सिद्ध करते हैं। तो ये जरूरी चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि बस मजाक चल रहा है। जब इसको पढ़ो तो लगता है अरे क्या बता रहे हैं, ये तो आता है, लेकिन इसका यूज खूब होता है जब मैं सिद्ध करवाऊंगा कथन, जब हम पढ़ रहे होंगे रेखाएं और कोण, जब हम पढ़ रहे होंगे त्रिभुज चतुर्भुज, तो उनमें आप देखेंगे कि इस कथन का, इस अभिगृहित का खूब यूज होता है, है ना। तो क्लियर है ये, कोई डाउट तो इसमें नहीं होगा, क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम और देखेंगे अभिगृहित दो। यदि बराबरों को बराबरों में जोड़ा जाए तो पूर्ण भी बराबर होगा। बराबरों को बराबर में जोड़ा जाए तो पूर्ण भी क्या होगा, बराबर होगा। इसका मतलब क्या है, यहां देखिए, इसका भी खूब यूज होता है। इसका जब आप त्रिभुज वाला चैप्टर करेंगे उसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका, जिसमें इसका यूज हुआ है। दो चीजें बराबर हैं, दो चीजें बराबर हैं, जैसे कि ये पापा हैं और पापा ने क्या किया, ये पापा के दो बच्चे हैं ए और बी, है ना। पापा ने इसको दे दिया सौ रुपए और इसको भी दे दिया सौ रुपए। फिर मम्मी आई, मम्मी को भी प्यार आया। कौन आया अब? मम्मी आई, मम्मी को भी प्यार आया और मम्मी ने निकाला कितने रुपए, पचास रुपए, है ना। मम्मी ने थोड़े कम पैसे दिए लेकिन दोनों को बराबर दिए। तो पहले इन दोनों के पास बराबर पैसे थे, जब बराबरों में हमने बराबर को जोड़ा, बराबरों में हमने बराबर को जोड़ा तो जो रिजल्ट आएगा वो भी आपस में क्या आएगा दोस्त, इसके पास भी बराबर बराबर पैसे लास्ट में भी आएंगे, है ना। आ रही बात समझ में कि पहले इन लोगों के पास बराबर पैसे थे, अब उसमें हमने बराबर को जोड़ दिया, मतलब 50-50 को या 25-25 को या 10-10 को कुछ भी जोड़ देंगे, इसमें बराबर बराबर ही जोड़ना है, तो जो आंसर आएगा वो भी आपस में बराबर होगा, ऐसा इसमें बताया गया है। जब मैं आपको त्रिभुज कराऊंगा, एक डेमो दे देता हूं यहाँ पे कि त्रिभुज में इसका प्रयोग किस प्रकार से हम कर रहे होंगे। यहाँ पर क्या है, मान लो एक कोण है, क्या है कोण का नाम, ए बी सी, तो इस कोण का नाम दे देंगे ए बी सी। एक कोण है क्या, ए बी सी, और एक कोण है डी ई एफ। एक दूसरा कोण है दोस्त, इसका नाम है डी ई एफ। ये दोनों कोण आपस में क्या है, ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं। अब दोनों ही कोणों को अगर हमने थोड़ा थोड़ा कोण बराबर कोण दे दिया, इसको भी एक्स वाई जेड दे दिया, इसको भी एक्स वाई जेड दे दिया, मतलब एक बराबर कोण। पहले ये मान लो 45-45 डिग्री के थे, ये दोनों आपस में बराबर थे, इनको भी, इसको भी मैंने 15 डिग्री का ऑफर दिया, ये लो 15 डिग्री और लो, खुश रहो, और इसको भी 15 डिग्री का ऑफर दिया, तो क्या ये पूरा कोण पूरे कोण के बराबर होगा? क्या अगर मैं आपसे पूछता हूं कि यहां से लेके यहां तक पूरा कोण और यहां से लेके यहां तक पूरा कोण आपस में बराबर होगा, तो बिल्कुल होगा सर। क्यों? क्योंकि बराबरों में हमने बराबर को जोड़ा है तो जो रिजल्ट आएगा 60 डिग्री वो भी बराबर बराबर होगा। 45 और 15 ये भी 60 बन जाएगा, 45 और 15 ये भी 60 बन जाएगा। तो इस प्रकार की चीजें हम कहीं ना कहीं त्रिभुज और कोण में यूज कर रहे होंगे, वो बात आपको समझनी पड़ेगी। क्लियर है बातें? ठीक है, आगे बढ़े फिर। हाँ, नीचे वही सब लिखा गया है जो मैंने अभी आपको बताया है। अभिगृहित तीन के बारे में अभी हमने जोड़ने का देखा, घटाने का भी नियम सेम है। जैसे मैंने अभी बताया था ना कि पापा ने सौ सौ रुपए दिया था, बीस बीस रुपए मम्मी ने छीन लिया है ना, मम्मी को गुस्सा आया था इस बार, इसमें मम्मी को गुस्सा आएगा। आओ समझते हैं इसको। पापा ने क्या किया, पापा ने तो वही सौ रुपए ही देते हैं पापा, है ना। जब हम लोगों का टाइम था तो पापा पांच रुपए देते थे, अभी सौ सौ रुपए देते हैं पापा। पापा ने ए और बी को सौ सौ रुपए की बिल्कुल नई नोट दिया है ना, कड़कती हुई नोट एकदम। मम्मी देख रही थी, नोट नहीं दिया, चेंज पैसे दिया, चेंज पैसे दिया, बीस बीस की नोट दिया। मम्मी देख रही थी, मम्मी को कुछ पैसे की जरूरत थी, मम्मी आई और बीस रुपए इससे भी छीन ली, बीस रुपए इससे भी छीन ली। तो जो रिजल्ट आएगा दोस्त, क्योंकि पहले बराबर था, अगर आप बराबरों में बराबरों को घटाएंगे तो जो उत्तर आएगा आपके पास वो भी बराबर आएगा। मतलब ए और बी के पास अस्सी अस्सी रुपए ही बचेंगे। मम्मी समझदार है यहाँ पे, क्यों? क्योंकि बराबर बराबर पैसे छीनी है जिससे कि लड़ाई ना हो जाए। तो लड़ाई क्यों नहीं हो रही? क्योंकि बराबरों में से बराबरों को घटाने पर जो उत्तर आएगा वो भी बराबर आएगा। आगे बात समझ में? तो यहां पर यही दिया है कि यदि बराबरों को बराबरों में से घटा दिया जाए तो शेषफल भी बराबर होगा। आगे बात समझ में, इसको शेषफल बोला गया है, तो ये मत समझना कि बस भाग में ही शेषफल होता है, इसको भी हम शेषफल मतलब कि रिजल्ट बोल सकते हैं। जो रिजल्ट आएगा, जो उत्तर आएगा वो भी आपस में क्या होगा, बराबर होगा। क्लियर है बातें? जैसे यहां पर एक एग्जाम्पल दिया है समीकरण के रूप में कि अगर ये दोनों बराबर हैं तो दोनों तरफ आप माइनस कर सकते हो, माइनस टू इधर भी कर दिया, माइनस टू इधर भी कर दिया, दोनों तरफ आप प्लस भी कर सकते हो, गुणा भी कर सकते हो और भाग भी कर सकते हो। समझ रहे हैं maths में इसका यूज, जैसे चार एक्स धन पांच वाई, चार एक्स बराबर पांच वाई है, तो दोनों तरफ कुछ भी एक नियत संख्या फिक्स नंबर जोड़ भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, गुणा भी कर सकते हैं और भाग भी कर सकते हैं। क्लियर है बात? ठीक है, कोई डाउट यहां तक नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अभिगृहित चार। यहां पर क्या बात की गई है, वे वस्तुएं जो कि परस्पर एक दूसरे के संपाती हों, एक दूसरे के बराबर होती हैं।
जैसे मेरे हाथ एक दूसरे के संपाती हैं, एक दूसरे के बराबर भी हैं, है ना। तो बस वही है। अरे भाई जो दो चीजें आपस में बराबर ही होंगी ना, जब संपाती होंगी, संपाती का मतलब बिल्कुल टू कॉपी, बिल्कुल टू कॉपी, है ना। तो यहां देखो, यदि ए बी पी क्यू के साथ इस प्रकार संपाती है, दो रेखाएं हैं, एक ए बी है और एक पी क्यू है, एक ए बी रेखा है और एक पी क्यू रेखा है, कि बिंदु ए पी पर, बिंदु ए जो है वो पी पर है। अब ये दोनों बराबर थी, ये दोनों क्या हैं, बराबर हैं। बिंदु ए को पी पर ले आओ और बिंदु बी को क्यू पर लाओ। बिंदु बी को कहां ले आ दिया, क्यू पर ला दिया, तब ए बी बराबर पी क्यू होगा। तो देखो जब दोनों बराबर ही हैं तो ये बराबर ही होंगे, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, पी क्यू हो जाएगा। मतलब कि दोनों वस्तुएं समरूप हैं, फोटोकॉपी हैं, बिल्कुल एक तरह हैं, तब ये एक दूसरे के बराबर होंगी। अन्य शब्दों में क्या बोल सकते हैं इसको, बड़े ही आसान लैंग्वेज में बोला गया है कि प्रत्येक वस्तु स्वयं के बराबर होती है। ये कौन नहीं जानता? ये पेन अपनी, अपने बराबर है कि नहीं है? ये पेन अपने बराबर है कि नहीं है? अपने बराबर तो हर कोई होता है। तो वही बात दोस्त यहां भी की गई है कि हर एक चीज अपने बराबर ही होती है, है ना। हर एक चीज अपने बराबर ही होती है। मान लो तुम्हें मन कर दिया क्या पिज्जा खाने का, बना दो यहां पे। मैथ पढ़ने का फायदा देख रहे हो, जो मन करे वो खरीद सकते हो यहीं पर। क्या चाहिए तुम्हें बताओ, जो मन करे वो खरीद सकते हो, जो मन करे वो बना सकते हो, और तुरंत बन जाता है, है ना। घर, गाड़ी, बंगला, सब कुछ, बैंक बैलेंस सब कुछ मिल जाएगा, बस आगे लगा देना माना, है ना। सपोज मान लो maths में क्या है, मान लो और सब कुछ मिल जाता है यहाँ पे। अब ये पिज्जा है, है ना, <clears throat> दो मंगाया आपने सेम साइज का, तो क्या वो दोनों आपस में बराबर होंगे? बिल्कुल बराबर होंगे। लेकिन अगर मैंने इसमें से एक स्लाइस निकाल लिया और खा गया, मैं ये वाला खा गया निकाल के, ये निकाल के पहले यहाँ अपने प्लेट में रख लेता हूं मैं, निकाल के अपने प्लेट में रख दिया, तो यहाँ पर बस इतना ही बचा। यहाँ पर कितना बचा, ये वाला तो निकाल लिया, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का बचेगा ना दोस्त, इतना बच गया। तो अगला जो अभिगृहित पढ़ने वाले हैं यही पढ़ने वाले हैं कि जो कोई भी चीज होती है वो अपने भाग से बड़ी होती है। ये जो पूरी चीज है क्या ये इससे बड़ी है कि नहीं है? ऑब्वियस सी बात है सर, ये पूरी चीज इससे तो बड़ी ही होगी, है ना, पूरी चीज इससे तो बड़ी ही होगी। क्लियर है बात, कोई डाउट यहां तक नहीं है, ठीक है।
आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अभिगृहित पांच। वही है, संपूर्ण भाग अपने भाग से बड़ा होता है। वही पिज्जा, ये संपूर्ण है और इसी का मान लो रोटी है, जो हम रोटी खाते हैं, मम्मी ने एक रोटी दिया, कहीं पिज्जा पिज्जा कर रहा हूं, तुम लोग घर पे जिद कर लो कि अभी ऑर्डर होगा, है ना, मन कर रहा है, तो रोटी पे बात होगी। अब ये रोटी है, है ना, अब ये रोटी अभी इतनी बड़ी दिख रही है आपको, आपने इसका एक बाइट खा लिया, एक बाइट तोड़ लिया इतना बड़ा सा, तो ये जो संपूर्ण रोटी है, जो पूरी रोटी है, क्या ये अपने एक बाइट से हमेशा बड़ी होगी या नहीं होगी? अपने किसी भी भाग से हमेशा बड़ी होगी या नहीं होगी? हमेशा बड़ी होगी। आ रही है बात समझ में? कोई डाउट? ये पेन है, अब इसका मैंने इतना तोड़ दिया, ऐसा तोड़ूंगा नहीं, है ना, नहीं तो कंपनी वाले मुझसे मांगेंगे। ये मान लो मैंने तोड़ दिया इतना, और एक ऐसी पेन दूसरी है, तो जो तोड़ा हुआ पार्ट है अपने पूरे पार्ट से हमेशा छोटा होगा, या इसका उल्टा भी बोल सकते हो, जो ये पूरा भाग है ये अपने छोटे भाग से हमेशा क्या होगा, बड़ा ही होगा। मतलब संपूर्ण भाग अपने भाग से हमेशा ही क्या होता है दोस्त, बड़ा होता है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल हैं, ये एग्जाम्पल पढ़ते हैं क्योंकि हम maths पढ़ रहे हैं, maths से रिलेटेड एग्जाम्पल पढ़ना पड़ेगा ना, नहीं तो रोटी और पिज्जा से कहाँ नंबर आने वाले हैं। यदि x बराबर वाई जेड है तब x y से भी बड़ा होगा और x z से भी बड़ा होगा। कहने का मतलब 10 बराबर क्या होता है दोस्त, दो धन आठ मान लो, तो ये जो 10 है ना वो इस दो से भी बड़ा होगा और ये जो 10 है ना वो 8 से भी बड़ा होगा। ये बात सही है या नहीं है? मतलब जो संपूर्ण है, ये जो संपूर्ण है अपने भाग से क्या होता है, हमेशा हमेशा ही बड़ा होगा, हमेशा ही बड़ा होगा। यहाँ पे वही बातें आपको सिखाई गई हैं। क्लियर है या नहीं चीजें, है ना, आसान है बिल्कुल। तो अभिगृहित छह देखेंगे, एक ही वस्तुओं के दो गुने आपस में बराबर होते हैं। फिर से पापा आ गए हैं और क्या किए हैं, नहीं ये तो बेटा था ना, पापा का तो पापा नाम है, है ना। छोटे बच्चों से पूछो पापा का नाम क्या है तो बोलते हैं पापा, <laughs> है ना, छोटे बच्चे ऐसे ही बोलते हैं, उनका नाम ही पापा रख देते हैं और अपना नाम बाबू रख लेते हैं, है ना। यहाँ देखो तो ये पापा ने इस बार ए और बी को पैसे दिए हैं सौ सौ रुपए, सौ सौ रुपए। आगे बात समझ में? अब क्या करना है, डबल। क्या लिखा है यहाँ पे, एक ही वस्तुओं के दो गुने आपस में बराबर होते हैं। दो गुने क्या, तीन गुने भी आपस में बराबर होंगे, चार गुने भी आपस में बराबर होंगे, है ना। फिर पापा को प्यार आया, पैसा डबल, पैसा डबल कर दिया, है ना। तो क्या हुआ, एक ही बराबर चीजें थी, उनका डबल भी आपस में क्या होगा दोस्त, उनका डबल भी आपस में क्या होगा, बराबर ही होगा। आसान चीज है। ट्रिपल कर दोगे 300 300 वो भी आपस में बराबर होगा, 400 400 वो भी आपस में बराबर होगा। अभिगृहित सात की बात करते हैं कि एक ही वस्तुओं के, समान वस्तुओं के आधे भी क्या होते हैं, एक दूसरे के बराबर होते हैं। जैसे ए और बी के पास अभी सौ सौ रुपए थे, है ना, इसके पास भी हंड्रेड रुपीज, इसके पास भी हंड्रेड। अब क्या हुआ, इनका आधा कर दो तो आधे भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। मतलब सौ का आधा पचास, सौ का आधा पचास। जब त्रिभुज पढ़ाऊंगा ना, और नाइन्थ में नहीं टेंथ में भी, नाइन्थ और टेंथ में इस अभिगृहित और अभिधारणा, ये जो भी हम पोस्टुलेट और एक्सियम्स कर रहे हैं, अभिधारणाएं और अभिगृहित, इनका खूब यूज है, बहुत यूज है, बहुत हैवी यूज है। आ रही बात समझ में? तो ये जो छोटी छोटी बातें आपको लग रही है ना, ये बहुत बड़ा बड़ा कमाल करने वाली हैं। इस चैप्टर में भले ही छोटी बातें हैं, कम नंबर के आते हों, लेकिन इनका यूज दोस्त धमाकेदार है। जब मैं कराऊंगा तो याद भी दिलाऊंगा कि ये चैप्टर पांच में पढ़ाया था, है ना। तो याद रखना इन चीजों को, ये हल्के में मत लेना, इसको हल्के में मत लेना। आगे बात समझ में? तो अभी तक हमने अभिगृहित देखा था जो बहुत ही आसान था, मतलब कि किसी बराबर में बराबर जोड़ दो तो बराबर आएगा, बराबर में बराबर को घटा दो तो बराबर आएगा, बराबर का दो गुना भी आपस में बराबर होगा और बराबरों का आधा भी आपस में बराबर होगा। तो ऐसी ऐसी छोटी छोटी बातें, लेकिन जरूरी, हमने अभी तक देखा अभिगृहित में। अब हम बात करते हैं अभिधारणाओं की। अभिधारणाओं में सबसे पहला, अब ये जो अभिधारणाएं हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ज्यादा। क्यों? क्योंकि इनका ज्यामिति से सीधा सीधा मतलब है। ये सारी बातें अब ज्यामिति से संबंधित हैं। अभी तक जो हमने बातें की, जो अभिगृहित किया हमने, वो हम हर जगह पर अप्लाई कर सकते हैं। खाने में, पीने में, दौड़ने में, नाचने में, गाने में, मार्केट में कुछ शॉपिंग करने गए वहां पर, मैथ में, हर जगह पर यूज कर सकते हैं। कॉमन चीजें हैं वो। लेकिन अगर हम बात अभिधारणाओं की करते हैं दोस्त, तो इसका सीधे सीधे यूज कहां से है? ज्यामिति चैप्टर से है, है ना। तो अभिधारणाएं क्या हैं? एक बिंदु से एक अन्य बिंदु तक एक सीधी रेखा खींची जा सकती है। इसमें कौन सी बड़ी बात है? यहां देखो, एक बिंदु यहां पर दिया है P और एक और बिंदु यहां पर दिया है Q, तो इस बिंदु से इस बिंदु तक एक सीधी रेखा बिल्कुल खींची जा सकती है। ये हमारी क्या है? अभिधारणा एक है। आ रही है बात समझ में? इसमें यह भी हम बोल सकते हैं कि कम से कम एक सरल रेखा खींचने के लिए अगर दो बिंदुएं हैं, अगर दो बिंदुएं हैं तो इनसे एक सरल रेखा आराम से हम खींच सकते हैं। अगर हमारे पास दो बिंदुएं हैं ए और बी, तो इनसे हम एक सरल रेखा बहुत ही आराम से खींच सकते हैं। ये कौन बोलता है? तो ये बोलती है दोस्त अभिधारणा एक, है ना। क्लियर है? स्क्रीनशॉट भी लेते रहेंगे साथ साथ में।
अब देखते हैं अभिधारणा दो क्या बोलती है। अभिधारणा दो ये रहा, एक शांत रेखा को अनिश्चित रूप से बढ़ाया जा सकता है। क्या आपको पता है शांत रेखा का नाम क्या है? शांत रेखा का नाम है रेखाखंड। जैसे ये रेखा है एक PQ, अभी इसके दोनों बिंदु पढ़े हो ना छठी क्लास में, याद है कि अगर दोनों बिंदु फिक्स हैं, मतलब ये और ये, यहीं पर स्टॉप लगा दिया P और Q पर, तब तो इसका नाम दोस्त क्या था? रेखाखंड। क्या था? रेखाखंड, है ना। अगर एक ही बिंदु को फिक्स कर दिया बस और दूसरे बिंदु को जाने दिया, जैसे ऐसे यहां से तीर चलाओ या टॉर्च जला लो, ये वाला बिंदु फिक्स है, टॉर्च की लाइट यहीं से निकल रही है, कहां तक जा रही है? ऐसे आसमान में, गांव में जब हम लोग छोटे थे तो रात को ऐसे टॉर्च जला के देखते थे कहां तक जाता है ये, तो उसको हम क्या बोलते हैं? रे बोलते हैं, किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त? किरण, रे। आगे बात समझ में। रेखाखंड में दोनों ही पॉइंट फिक्स होते हैं, लेकिन किरण या रे में केवल और केवल एक पॉइंट फिक्स होता है। और अगर हम रेखा की बात करते हैं, केवल रेखा की बात करते हैं, तो इसमें कोई भी पॉइंट फिक्स नहीं होता, इधर भी आ रही है उधर भी जा रही है, अनंत तक चलती चली जाएगी। तो यहां पे क्या दिया है कि एक शांत रेखा मतलब एक रेखाखंड को अनिश्चित रूप से बढ़ाया जा सकता है, जैसा कि इस फोटो में दिखाया गया है कि ए बी एक शांत रेखा थी, इसको हम इधर भी अनिश्चित रूप से बढ़ा सकते हैं और उधर भी अनिश्चित रूप से बढ़ा सकते हैं। ये बात होती है अभिधारणा दो में। क्लियर है बातें? आगे बढ़े दोस्त, आगे आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट अपना अभिधारणा तीन। ये बड़ा ही आसान है, इसमें बताने वाली बात इसमें भी नहीं है कि किसी केंद्र और किसी त्रिज्या से एक वृत्त का निर्माण किया जा सकता है। जैसे मैंने बोल दिया कि ये केंद्र है और आपके पास ये चाप मतलब ये त्रिज्या है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहां से एक सर्कल का निर्माण कर सकते हैं। यहां से एक दोस्त सर्कल हम ऐसे करके बना सकते हैं, है ना। इसको ऐसे पूरा करना पड़ेगा क्योंकि मेरा हाथ जो है 360 नहीं घूम रहा है, है ना, या ऐसे घुमाऊंगा तो बोर्ड ही छोटा पड़ जाएगा। आगे बात समझ में, तो आपके पास एक अगर केंद्र है और एक त्रिज्या है तो इससे एक वृत्त का निर्माण आप कर सकते हैं, जैसा कि यहां पर दिखाया गया है कि यहां पर केंद्र O है और त्रिज्या R है, तो यहां पर एक वृत्त का निर्माण। यहां पर केंद्र C है और त्रिज्या क्या है, कैपिटल R है, तो यहां भी एक केंद्र का निर्माण हम कर सकते हैं। क्लियर है बातें, कोई डाउट यहां तक नहीं है, आसान है बिल्कुल। एक एक अभिधारणा आपको याद रखनी पड़ेगी नंबरिंग के साथ कि अभिधारणा तीन में था कि एक केंद्र और एक त्रिज्या के साथ एक वृत्त का निर्माण कर सकते हैं।
ऐसे ही अभिधारणा चार में क्या है कि जितने भी समकोण हैं वो आपस में बराबर होते हैं। इसमें कोई बताने वाली बात है? क्या आपको पता है समकोण का मान कितना होता है? समकोण का मान होता है दोस्त नब्बे अंश। अगर मैं बोलूं कि एक समकोण ये है, इसका नाम है A B C B A C, इसका नाम क्या है? बी ए सी। एक समकोण ये है जिसका नाम है पी क्यू आर, और एक समकोण ये है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी बना देते हैं, इसका नाम है एक्स वाई जेड। ये तीनों ही समकोण हैं और हमें पता है समकोण का मान होता है नब्बे अंश। तो दुनिया में जितने भी समकोण होंगे वो आपस में बराबर होंगे, मतलब measure of angle B A C, जब भी हम समकोण को लिखते हैं तो जहां पे समकोण बनता है उसको बीच में लिखना, बराबर measure of angle P Q R, measure of angle P Q R. ये जो एम लिखते हैं मतलब मेजर, अगर एम नहीं लिखोगे तो भी सही है, लेकिन बेहतरीन तरीका बिल्कुल परफेक्ट लिखना हो तो एम भी लिखते हैं, बराबर measure of angle X Y Z. तो ये तीनों आपस में बराबर होंगे क्योंकि ये भी नब्बे डिग्री का है, ये भी नब्बे डिग्री का है, ये भी नब्बे डिग्री का है। तो जहां भी यहाँ पे देखो ये भी आपस में, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये दोनों आपस में बराबर होंगे, ये भी आपस में बराबर होंगे, मतलब ये सभी आपस में बराबर होंगे क्योंकि सभी के सभी क्या है दोस्त, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सब आपस में बराबर होंगे क्योंकि सब के सब क्या है, समकोण हैं, और दुनिया के जितने समकोण हैं वो सभी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अभिधारणा जो है, अभी तक जो अभिधारणा आपने किया बड़े ही सिंपल लैंग्वेज में था, जो आपको कहीं ना कहीं पता था कि एक रेखाखंड को अनिश्चित रूप से बढ़ाया जा सकता है। अगर आपके पास केंद्र है, त्रिज्या है, तो आप एक सर्कल बना सकते हैं, या हमने देखा कि प्रत्येक समकोण आपस में बराबर होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बड़ी ही सिंपल और आसान थी। ये भी आसान है, लेकिन एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला अभिधारणा पांच ही है, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। क्लियर है बात? यहाँ पर क्या बात की गई है आइए समझते हैं। यहाँ पे बोल रहा है यदि एक सीधी रेखा दो सीधी रेखाओं पर गिरकर अपने ही ओर, अपने एक ही ओर दो अंतःकोण इस प्रकार बनाए कि दोनों कोणों का योग मिलकर दो समकोणों से कम हो। पहले ये समझते हैं क्या दिया है। यदि एक सीधी रेखा दो सीधी रेखाओं पर गिरी है, तो ये दो सीधी रेखाएं हैं ए बी और सी डी दिख रही हैं, और एक सीधी रेखा इस पे गिरी है, कौन सी, पी क्यू। दो रेखाएं हैं ए बी और सी डी, इस पे एक रेखा ये गिर रही है पी क्यू। इतनी बात क्लियर है। आगे क्या बोल रहा है कि इस प्रकार कोण बनाएं कि दो अंतःकोण इस प्रकार बनाएं कि इन कोणों का योग नब्बे अंश से दो कम, दो समकोणों से कम हो, दो समकोणों से कम हो मतलब एक सौ अस्सी से कम हो। तो इधर देखो, इधर वाले कम है, ये वाला और ये वाला, ये दोनों कम है ना, ये भी समकोण से नब्बे अंश से कम है।
इन दो मतलब दोनों का योग एक और दो को जोड़ने पर, मान लो ऐसे आपको नहीं पता चल रहा है तो मैंने मान लिया कि ये वाला जो आपका बन रहा है ये कुछ ऐसे बन रहा है कितने डिग्री का, तो मुझे लग रहा है ये 60 डिग्री के आसपास है। और इसको मान लिया हमने कितना, समकोण से ज़्यादा लग रहा है एक समकोण से, तो इसको मैंने मान लिया कि ये अपना बन रहा है पंचानवे डिग्री का। इतनी बातें समझ में आ गई। अब आप पढ़ोगे तो अब समझ में आ जाएगा कि एक तरफ ये जो दो सीधी रेखाएं हैं और इस पे एक सीधी रेखा गिरी है, इस सीधी रेखा के एक तरफ जो कोण बन रहे हैं अंतः कोण, अंतः कोण का मतलब अंदर वाले कोण, ये वाले बाह्य कोण है, बाहर के कोण हैं, इसको हम बोलते हैं अंतः कोण। तो ये जो दो, दोनों अंतः कोण बन रहे हैं इनका योग, इनका योग दो समकोणों से कम हो, मतलब इन दोनों का योग 180 अंश से अगर कम है, जोड़ के देखो तो कितना आ रहा है, 155 अंश आ रहा है। तो इन दोनों का योग दोस्त 180 अंश से कम है, कम जिधर होगा उधर ही रेखाएं आपस में मिलेंगी और जिधर ज्यादा होगा उधर रेखाएं आपस में नहीं मिलेंगी। कहने का मतलब देखो, कहने का मतलब इधर कम है, इधर दो समकोणों से योग कम है क्योंकि 155 ही है, 180 से कम है, तो इसको आप बढ़ाते चले जाएंगे, इसको भी आप सीधा सीधा बढ़ाते चले जाएंगे, तो जिधर मिल गई ना यहाँ पे, तो जिधर योग दो समकोणों से कम होगा उधर रेखाएं मिलेंगी। आप इधर कितना भी बढ़ा दो उधर कितना भी बढ़ा दो, क्योंकि इनका जो योग होगा वो दो समकोणों से ज्यादा होगा। इन दोनों का योग क्या है, दो समकोणों से ज्यादा है, 180 अंश से ज्यादा है, तो उधर नहीं मिलेंगी, कितना भी आगे तक बढ़ाते चले जाओ। इधर कम है तो इधर मिल जाएंगी। आओ एक बार जल्दी से दोबारा समझते हैं इसको, दोबारा से समझेंगे दोस्त इसको कैसे। देखो यहाँ पे दो रेखाएं हैं, ऐसे दो रेखाएं हैं, ठीक है, और इस पे एक रेखा आकर गिरेगी, एक रेखा इस पे आके ऐसे गिर गई, टेढ़ी रेखा नहीं सीधी रेखा गिरेगी ना, एक रेखा ऐसे आके गिर गई। तो अब इस रेखा ने इसको दो तरफ तोड़ दिया, एक इधर का और एक उधर का। अगर इधर की बात करें मेरी तरफ के तो ये दोनों अंतःकोण हैं, और उधर की बात अगर मैं करूं उधर ये दोनों अंतःकोण हैं। अगर जिधर येलो वाला अंतःकोण दिख रहा है, अगर इन दोनों अंतःकोणों का योग, इन दोनों का, इसका और इसका, इन दोनों अंतःकोणों का योग अगर दो समकोणों के योग से कम हुआ, मतलब 180 अंश से कम हुआ, तो ये दोनों रेखाएं इधर की तरफ प्रतिच्छेद करेंगी एक दूसरे को।
कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं सर? और जिधर ज्यादा हुआ वो कभी प्रतिच्छेद नहीं करेंगी, मतलब आप इसको कितना भी बढ़ा लो दूर दूर होती चली जाएंगी, इसको आप कितना भी बढ़ा लो देखो दूरी बढ़ती चली जा रही है, तो ये मिलेंगी क्या? उधर नहीं मिलेंगी। अब इसको हम ध्यान से एक बार और पढ़ते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको समझ में आ चुका होगा, है ना। यदि एक सीधी रेखा दो सीधी रेखाओं पर गिरकर अपने एक ही ओर दो अंतःकोण, अपने एक ही ओर दो अंतःकोण इस प्रकार बनाए कि इन दोनों कोणों का योग, मतलब इन दोनों को जोड़ने पर मिलकर दो समकोणों, मतलब कि 180 से कम हो, तो 180 से कम भी है इन दोनों का योग, तो वे दोनों सीधी रेखाएं अनिश्चित रूप से बढ़ाए जाने पर उसी ओर मिलती हैं, अनिश्चित रूप से बढ़ाए जाने पर उसी ओर मिलती हैं, इधर की तरफ ही मिलेंगी जिधर योग कम है, और जिधर योग ज्यादा है उधर की तरफ नहीं मिलेंगी। क्लियर है, समझ में आ चुका पूरा? ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। ये आपको समझ में आ चुका होगा अभिधारणा 5 तक। हर एक चीज क्लियर भी होनी चाहिए और याद भी होनी चाहिए। एग्जाम में कभी-कभी डायरेक्ट पूछा गया है अभिधारणा 5 क्या है, याद भी होनी चाहिए दोस्त, एकदम बढ़िया स्टेटमेंट के रूप में याद होना चाहिए। एग्जाम्पल्स भी आपको हर एक अभिधारणा के पता होने चाहिए, अभिगृहित भी पता होना चाहिए। अभिगृहित में क्या है, नॉर्मल चीजें हैं जो हमें कहीं ना कहीं पता है कि अगर बराबरों को दोगुना करोगे तो वो भी आपस में बराबर होंगे। मान लो दो बराबर हैं, ये दोनों बराबर दिख रहे हैं, 5 उंगलियां यहाँ, 5 उंगलियां यहाँ। अगर भगवान ने मुझे कोई ऐसा वरदान दे दिया कि ना दे तो सही है, 10 उंगली लेके क्या करूंगा मैं, मतलब मान लो maths पढ़ रहे हैं तो मानना तो पड़ेगा कि इधर की उंगलियां डबल हो गई और इधर की भी डबल हो गई, पहले ये बराबर थी, अगर मैंने बराबरों को डबल किया तो जो रिजल्ट आएगा वो भी आपस में बराबर होगा, मतलब इधर भी 10 उंगलियां हो गई और इधर भी। तो ऐसे ऐसे करके अभिगृहित जो सबको पता है कहीं ना कहीं, ये सारी चीजें हमें त्रिभुज में चतुर्भुज में यूज करनी है। बार बार इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इसको हल्के में नहीं लेना कि अरे एग्जाम से एक दिन पहले पढ़ लेंगे चैप्टर हो जाएगा, ऐसा नहीं। ठीक है, हर चीज की एक बेहतर रणनीति होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस एग्जाम से पहले वाले दिन पढ़ लो, नहीं, अभी से प्लानिंग होनी चाहिए। भले ही 3 महीने बाद एग्जाम हो, प्लानिंग दोस्त अभी से जब करोगे तभी बेहतर कर पाओगे, एकदम बेहतरीन कर पाओगे, है ना। तो आज की क्लास के लिए इतना ही था, एक छोटी सी बात करेंगे और उसके बाद आज की क्लास यहीं पर कंप्लीट कर रहे होंगे हम लोग। बात यह है कि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां ये हमारे टॉप कोर्सेज है जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में अवेलेबल हैं। यहाँ cbse बोर्ड के साथ साथ हम अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कर रहे हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP, mb और राजस्थान बोर्ड है।
ये सारी क्लासेज बिल्कुल निःशुल्क दी जाती हैं आपको, मतलब इसके लिए किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन कुछ नहीं करना है। आपको बस एक काम, वो है मेहनत। आपको बस मेहनत करनी है दोस्त। तो ये YouTube पर सारी क्लासेज अवेलेबल हैं, ज़बरदस्त तरीके से इनसे पढ़ाई कीजिए, बढ़िया स्कोर कीजिए अपने एग्जाम में। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस देख सकते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे भी फॉलो करेंगे और अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए आपके लिए डिजाइन किया गया है ई नोट्स और ई बुक्स, तो इसको ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही था, अपना ध्यान रखेंगे, मिलते हैं अगली क्लास में। maths का प्रैक्टिस करना नहीं भूलेंगे। Thank you so much.